सो, दोस्तों इस वीडियो में हम बताएंगे कि एयरटेल के न्यू सिम eKYC से चालू कैसे करेंगे। अगर आप eKYC से एयरटेल के न्यू सिम चालू करते हैं तो बाद में आपको टेली वेरिफिकेशन भी नहीं करना होगा और ज़्यादा डिटेल्स आपको भरने की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको आधार कार्ड का नंबर डालना है, कस्टमर का फिंगर लेना है और लाइव फोटो लेना है और अपना फिंगर लेना है। उसके बाद सबमिट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका एयरटेल का सिम तुरंत ही चालू हो जाएगा। और डिजिटल KYC के माध्यम से अगर आप चालू करने जाते हैं तो उसमें बहुत ही कुछ अपडेट करना पड़ता है, जैसे आधार कार्ड का फोटो हो गया, लाइव फोटो हो गया और बहुत सारा डिटेल्स आपको वहां पर डालनी पड़ती है। लेकिन eKYC में कोई भी डिटेल्स डालनी नहीं पड़ेगी, सभी डिटेल्स ऑटोमेटिक ही ले लेगा और एक मिनट के अंदर ही एयरटेल के न्यू सिम चालू हो जाएगी। तो हम आपको कंप्लीट इसकी प्रोसेस आपको बताने वाले हैं कि कैसे eKYC से एयरटेल के न्यू सिम चालू किया जाता है। अगर इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आप एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन को अपना लापो नंबर पासवर्ड डाल के ओपन करेंगे। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट टाइप पर क्लिक करना है। उसके बाद UID card पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आधार वेबसाइट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आना है। यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का नंबर डालना है। कस्टमर का आधार कार्ड का नंबर डालने के बाद सबसे पहले आपके मोबाइल के साथ एक फिंगरप्रिंट डिवाइस को कनेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस का लाइट जलने लगेगा। उसके बाद कस्टमर का थंब बैठाना है। कस्टमर का थंब जैसे सक्सेसफुली कैप्चर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे ऑटोमेटिकली सभी डिटेल्स ले लेगा। उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का एक लाइव फोटो अपलोड करना है। उसके लिए वो कस्टमर का बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करके कस्टमर का लाइव फोटो कुछ इस तरह से ले लेना है। कस्टमर का लाइव फोटो कैप्चर करने के लिए कस्टमर को एक बार पलक झपकने के लिए बोलना है। तो यहाँ पर कस्टमर का लाइव फोटो सक्सेसफुली कैप्चर हो जाएगा। उसके बाद लगता है कि आपको अच्छा आया है फोटो तो आपको यहाँ डन पर क्लिक करना है, नहीं तो रिटेक पर क्लिक करके दोबारा आप कस्टमर का लाइव फोटो ले सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे सक्सेसफुली डन कर देंगे तो यहाँ पर आपका लाइव फोटो कस्टमर का अपलोड हो जाएगा। अगर उसका बैकग्राउंड वाइट रहेगा तो, अगर नहीं अपलोड होता है तो दोबारा आपको क्लिक करके ले लेना है। तो यहाँ पर कस्टमर का लाइव फोटो अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ नो पर क्लिक करना है। अगर विकलांग है तो येस पर क्लिक करना है, नहीं तो नो पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ स्कैन पर क्लिक करके जो भी सिम कस्टमर को देंगे उसका क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद सभी डिटेल्स यहाँ पर ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपको एफआरसी सेलेक्ट करना है कि कितना रुपया का आप रिचार्ज करना चाहते हैं। फर्स्ट टाइम उस एफआरसी को डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एफआरसी आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको क्लिक करके सिंपली जीरो सेलेक्ट कर देना है। जीरो सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर से नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर टर्म को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद फिर से आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद फिर से आपको यहाँ पर टर्म को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद फिर से आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको अपना फिंगरप्रिंट लगाना है। फिर से आपको अपने मोबाइल के साथ फिंगरप्रिंट डिवाइस को कनेक्ट करना है। यहाँ पर रिटेलर का फिंगरप्रिंट लगेगा, यहाँ पर कस्टमर का फिंगरप्रिंट नहीं लगेगा। तो सिंपली आपको अपने मोबाइल के साथ फिंगरप्रिंट डिवाइस को कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर स्कैन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका फिंगरप्रिंट डिवाइस का लाइट जलने लगेगा। तो आपको यहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट लगाना है रिटेलर को। फिंगरप्रिंट जैसे आपका सक्सेसफुली रिटेलर का कैप्चर हो जाएगा, उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर कस्टमर का सिम सक्सेसफुली चालू हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एम पिन डाल के रिचार्ज को कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम इस रिचार्ज को करेंगे। तो यहाँ रिचार्ज नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा रिचार्ज भी सक्सेसफुली हो चुका है। अब कस्टमर के मोबाइल पर इस सिम को भरेंगे तो तुरंत ही चालू हो जाएगा और टेली वेरिफिकेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं होगी।
और ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में कर दीजिए इस तरह के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।